16.1 कोईला और पेट्रोलियम की उत्पत्ती Origin of coal and petroleum लगभग 36-28 करोड वर्ष पूर्व कार्बोनी फेरस काल में वनस्पतियों, पेड़ पौधों एवं जन्तूओं के मृत शरीर प्रित्वी के भीतर दब गए धीरे धीरे उन पर मिट्टी की परतें जमती गई भूगर्भ में उच्च ताप एवं दाप पर ऑक्सिजन की अनुपस्तिती में ये मृत शरीर कोईले में बदल गए हालांकि यह भी माना जाता है कि ये मूलतह वनस्पतियों से ही बनते हैं इस मत के पक्ष में तर्क यह है कि कोईले की परतों में बड़ी संख्या में जिवाश्म मिले है इन में से कुछ जिवाश्म पत्तियों वपाधों के नाजुक अंगों की छापें है जैसा कि चित्रा नुसार दर्शाया गया है कोईले की परत में पत्ति की छाप ऐसा माना जाता है कि पेट्रोलियम की उत्पत्ति समुद्र में रहने वाले जीवों पलवक से हुई है जब ये जीव मृत हुए तब इनके शरीर समुद्र के पेंदे में जाकर जम गए और फिर रेत तथा मिट्टी की तहों द्वारा ठके गए लाखों वर्षों तक ऑक्सिजन की अनुपस्तिती में उच्चताप वदाब पर मृत जीव पेट्रोलियम तथा प्रक्रतिक गैस में परिवर्थित हो गए